यूपी में एग्जिट पोल को लेकर सपा के प्रत्याशी स्वामी प्रसाद मौर्य ने एग्जिट पोल को बेकार बताया है। उन्होंने कहा कि योगी सरकार 10 मार्च को जा रही है और प्रचंड बहुमत से समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनने जा रही है। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे और यूपी को एक बार फिर से एक युवा मुख्यमंत्री मिलने जा रहा है। स्वामी प्रसाद मौर्य से खास बातचीत की विशेष संवाददाता आलोक राय ने।
विधानसभा चुनाव का मतदान समाप्त हो गया है। इसके साथ ही कल से एग्जिट पोल भी शुरू हो गए थे। हालांकि एग्जिट पोल एक तरफ जहां बीजेपी को बढ़त दिखा रहे हैं, वहीं समाजवादी पार्टी को बहुमत से काफ़ी कम सीटें दिखा रहे हैं जितने भी एग्जिट पोल हैं। तो इस विषय पर हम बात करेंगे सरकार के पूर्व मंत्री और साथ ही साथ समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी स्वामी प्रसाद मौर्य जी से, और जानेंगे कि इस एग्जिट पोल को किस तरह देखते हैं। स्वामी प्रसाद जी, जो एग्जिट पोल आ रहा है कल से, जिसमें बहुमत से काफ़ी कम आंकड़ा समाजवादी पार्टी को दिखाया जा रहा है गठबंधन को, उसको लेकर आप कैसे कहते हैं?
देखिए, एग्जिट पोल के अधिकांश परिणाम हमेशा उल्टे आते हैं। यही एग्जिट पोल है जब पश्चिम बंगाल में भी भाजपा की सरकार बना रहे थे, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में भी भाजपा की सरकार बना रहे थे, लेकिन वही ढाक के तीन पात, हर जगह मुंह की खानी पड़ी। पश्चिम बंगाल हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, हर जगह से भाजपा को हाथ धोना पड़ा। यही हाल उत्तर प्रदेश में भी होगा। उत्तर प्रदेश में भी अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी सरकार बनने जा रही है। समाजवादी पार्टी का आंकड़ा 300 के पार पहुंचेगा। भारतीय जनता पार्टी आज मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रही सरकार बनाने का सपना कभी साकार नहीं होगा, बल्कि भाजपा का आंकड़ा दहाई में सिमटेगा, यानी 100 का आंकड़ा भी नहीं छू पाएंगे। और इसलिए जो योगी सरकार के खिलाफ उत्तर प्रदेश में गुस्सा देखने को मिला, जो जनता का रुझान मुझे मिला है, उसके आधार पर विश्वास के साथ मैं कह सकता हूं कि योगी सरकार का सुपड़ा साफ होने जा रहा है। 10 मार्च को परिणाम आने के बाद सपा की सरकार बनेगी, अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री होंगे, योगी सरकार की विदाई होगी।
10 मार्च को आपको लगता है कि जो एक एग्जिट पोल है ये पलटेगा, यानी आप इसको कहीं ना कहीं पूरी तरह से नकार रहे हैं और समाजवादी पार्टी को सरकार बनेगी, आपको लगता है कि ये होगा 10 मार्च को?
देखिए, एग्जिट पोल एक बार नहीं अनेक बार झूठे साबित हुए है, इस बार भी झूठा साबित होगा। एग्जिट पोल बकवास है, इसके सिवा कुछ नहीं। ये टाइम पास करने का एक माध्यम है, लोग एंजॉय करते हैं, और इसीलिए मैं इसको न कभी माना हूं पहले, न आज मानता हूं। क्योंकि आपको मैं एक चीज कटु सत्य बता दूं, एग्जिट पोल में स्वामी प्रसाद मौर्य कभी नहीं जीते।
लेकिन मैदान में हमेशा स्वामी प्रसाद मौर्य जीत के आते हैं। तो इसलिए एग्जिट पोल हवा हवाई के सिवाय कुछ नहीं।
तो ये थे स्वामी प्रसाद मौर्य जी, जो पूर्व मंत्री थे, जो सरकार के खिलाफ गए और खुद भी फाजिल नगर से समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़े थे। उनका साफ साफ कहना है कि एग्जिट पोल जो है बकवास होता है। इसका मतलब वो सीधे सीधे उसको नकार रहे हैं, कह रहे हैं कि 10 मार्च को जब मतगणना होगी तो कहीं ना कहीं जो एग्जिट पोल वो पलटेगा और समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी। साथ ही साथ अखिलेश यादव फिर से एक बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे। कैमरा पर्सन सत्येंद्र के साथ आलोक राय, Bansal News, लखनऊ।